हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करने जा रहे हैं Kotak Mahindra eight one one zero account खाते के बारे में, जो कि आपसे काफ़ी चार्ज लेता है लेकिन आप लोगों को पता नहीं चलता है। इसमें आपको काफ़ी सारे बेनिफिट्स भी मिलते हैं, जैसे कि आप इसमें क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं और आपको इसमें चेकबुक फ्री मिलती है। अगर आप ए टी एम इसमें लेते हैं तो one ninety nine rupees plus आपको जी एस टी देनी पड़ती है। लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आपको जो बताने जा रहा हूं शायद ही किसी ने आपको बताया होगा, तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिए, क्योंकि मैं आपको जो कोटक महिंद्रा चार्जेस लेता है जो कि आप लोगों को पता नहीं होता है वो उसके बारे में बताऊंगा। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल में पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि मैं आपके लिए लेटेस्ट वीडियो अपलोड कर सकूं और आपको नोटिफिकेशन आ सके। तो सबसे पहले जो चार्ज लेता है वो ई सी एस चार्ज लेता है। अगर आप किसी भी फाइनेंस कंपनी से लोन या कोई प्रोडक्ट लेते हैं और कोटक महिंद्रा एट वन वन को ऐड करते हैं ई सी एस के लिए, तो उसमें से आपसे चार्ज लिया जाएगा। ये ई सी एस क्या होता है, जब हम कोई लोन लेते हैं उसमें अपना बैंक अकाउंट ऐड करते हैं और डायरेक्ट पेमेंट लोन वाले कस्टमर को डेबिट हो जाती है, उसको बोलते हैं ई सी एस। तो उसमें आपको कितना पेनल्टी देनी पड़ेगी ये भी मैं आपको बताऊंगा। पहले जो हम लोग लोन लेते हैं उसकी ई एम आई अगर बाउंस होगी तो जो लोन लिया है उसके भी आपको एक्स्ट्रा चार्ज देना पड़ेगा, जो बोलते हैं उसको ओवरड्यू। और बैंक आपसे पाँच सौ नब्बे रुपये लेगी, उसका है बाउंसिंग चार्ज। तो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कुछ इस तरह का बाउंसिंग चार्ज है। अब हम लोग बात करेंगे इसके दूसरे चार्ज के बारे में, जिसको बोलते हैं P O S charge. P O S charge क्या है? पी ओ एस चार्ज अगर आपके अकाउंट में मिनिमम बैलेंस नहीं है, आपको किसी को बैलेंस सेंड करना है, आपने नहीं चेक करा और फिर भी आपने बैलेंस उसको सेंड किया और इनफिशिएंट बैलेंस लिख के आया, तो उसमें आपको पी ओ एस चार्ज देना पड़ेगा, जो कि पच्चीस रुपये प्लस जी एस टी है। उसका स्क्रीनशॉट मैं यहाँ पे शो कर दे रहा हूँ। तो इसमें क्या होता है, एग्जाम्पल के तौर पे अगर मेरे अकाउंट में सौ रुपये हैं और मैं यू पी आई या फिर बैंक ट्रांसफ़र में सौ रुपये से ऊपर की अमाउंट फिल करूंगा और पे करूंगा और आपके ये बैंक में कट जाएंगे बाद में, अगर आपके में बैलेंस नहीं है तो। दोस्तों, ये हैं दो तरह के चार्जेस जो आपको मैं स्क्रीन पे शो कर दूंगा। तो आप अगर लोन लेने वाले हैं या आपके में बैलेंस नहीं है तो संभल कर रहिए, क्योंकि ये जो बैंक है काफ़ी पैसे आपसे लेती है ई सी एस और पी ओ एस चार्ज के थ्रू। तो आप भी सतर्क रहें और इस बैंक को कम से कम यूज़ करें।
Do it just the way you like. Maybe I could waste my time on you. Never mind all our worries.